आपने सुना होगा कि बंदरों के ऊपर रिसर्च किया गया, मेढक के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया गया, चूहों के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया गया, यहाँ तक कि वनस्पतियों के ऊपर भी तमाम तरह के एक्सपेरिमेंट रिसर्च किए गए। पर पहली बार ऐसा सुनने में आया कि दुनिया का जो सबसे बड़ा मानवीय परीक्षण हुआ है ना, कब और किसने किया, यह हैरान करने वाला है। आपको बता दें, 2020 में जब कोरोना काल चल रहा था तो ब्रिटेन की सबसे बड़ी फार्मास्यूटिकल्स कंपनी AstraZeneca ने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की मदद से उसने फार्मूला तैयार किया और वो फार्मूला तैयार होने के बाद उसने सबको विश्वास दिलाया कि ये शत प्रतिशत सही है। उसके बाद उसने देश के मतलब देश दुनिया में कई लोगों को बेचा दिया और हमारी जो भारत की जो फार्मास्यूटिकल्स कंपनी थी सीरम इंस्टीट्यूट, उसने भी उस फार्मूले को लिया और उसके बाद यहाँ पे कोविशील्ड नाम से उसका वैक्सीन तैयार किया। उसके बाद हम भारतीयों को उसका टीका दिया गया। पर अब जो बातें खुलकर आ रही है, AstraZeneca अब जान चुकी है कि मेरी चीजें पूरी तरह से एक्सपोज हो रही हैं, क्योंकि ब्रिटेन की अदालत ने कह दिया है कि इसकी वजह से कितनी समस्याएं हो सकती हैं। ब्लड क्लॉटिंग हो रही है, ब्लड से रिलेटेड तमाम तरह के डिसऑर्डर हो रहे हैं, कार्डियक अरेस्ट हो रहा है, हार्ट अटैक हो रहा है, स्ट्रोक हो रहा है, कोलेस्ट्रॉल जो है उसमें काफी बदलाव आ रहा है, जो ब्लड के अंदर जो प्लेटलेट्स है उसमें बदलाव आ रहा है। तो उसने पूरी दुनिया में जहां भी इस फार्मूले का वैक्सीन है वो पूरी तरह से उसके खरीद और फरोख्त पर प्रतिबंध लगा दी है। अब डरने की आवश्यकता है। मोदी जी, आपने कहा ताली और थाली बजाइए, हमने आपकी बातें मानी। आपने कहा कि गो कोरोना गो कहिए, हमने वो भी किया। पर अब मुझे महसूस होता है काश यदि मैं ये बात आपकी नहीं मानता।